Hi friends, welcome back to my channel Everyday New. दोस्तों RRB ALP वाले छात्र के लिए अभी अभी देखिए रेलवे की तरफ से एक बड़ी ऑफिशियल अपडेट आई है। जी हाँ फ्रेंड्स, ALP CBT-1 का EXAM आज का दोस्तों यहाँ पे कुछ सेंटर्स के CANCEL कर दिए गए हैं। नोटिस यहाँ पे ऑफिशियल आ चुका है। तो आइए जानते हैं कि आखिर किस किस सेंटर्स के EXAM अभी रेलवे ने CANCEL किए हैं, दोबारा यहाँ पे रीशेड्यूल EXAM कब से होगा, दोबारा कब से सिटी इंटीमेशन और बाकी सारी अपडेट्स आएंगी, तो सारी अपडेट को देख लेते हैं। इससे पहले जो लोग चैनल पर नए हैं वो जल्द से जल्द चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन दबा दीजिएगा रेलवे भर्ती की पल पल की अपडेट के लिए। फ्रेंड्स, इससे पहले अगर आप लोग रेलवे की डिफरेंट EXAM की प्रिपरेशन करते हो तो देखिए दोस्तों किरण पब्लिकेशन की एक बुक आती है रेलवे ऑल एग्जाम मैथमेटिक्स के, जहां पे प्रीवियस ईयर में जितने प्रश्न रेलवे क्या है सारे मैथमेटिक्स के प्रश्न आपको एक जगह मिल जाएंगे, जो कि चैप्टर वाइज और टाइप वाइज सोल्व पेपर है, जो कि डिफरेंट EXAM में हेल्पफुल साबित हो, होंगी। इसी तरह से इनका रीजनिंग का भी बुक आता है जो कि बहुत हेल्पफुल साबित होगा दोस्तों। सारे रीजनिंग के आए हुए प्रश्न आपको इस बुक में सोल्व पेपर मिल जाएंगे। यहाँ पे सामान्य जानकारी और सामान्य विज्ञान का भी जितना प्रश्न डिफरेंट EXAM में रेलवे का पूछा गया है सब कुछ चैप्टर वाइज विस्तृत व्याख्या सहित आपको इस बुक में सोल्व मिल जाते हैं। इसी तरह से देखिए इनका वन लाइनर अप्रोच का सामान्य ज्ञान का भी बुक आता है जो कि एनसीईआरटी के नवीनतम पैटर्न पर आधारित है। ये भी EXAM के लिए हेल्पफुल साबित हो सकती है, तो आप लोग ऑनलाइन या फिर ऑफलाइन माध्यम से बुक्स अवेलेबल है, चाहो तो कंसीडर कर सकते हो। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने आरआरबी पटना जोन की ऑफिशियल वेबसाइट ओपन कर रखी है और यहाँ पे सबसे पहले एक नोटिस आ चुकी है फ्रेंड्स ALP CBT-1 के CANCEL को लेकर के। तो आइए जानते हैं कि आखिर क्या मैटर था कि EXAM यहाँ पे CANCEL हुए हैं, RESCHEDULEकब से होंगे और किस किस शिफ्ट और किस डेट वाले छात्र का EXAM है जो कि CANCEL हुआ है। तो एक ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस ALP वाले सेक्शन में आते हो तो यहाँ पे देख लीजिएगा नोटिस यहाँ पे पच्चीस से ग्यारह दो हज़ार चौबीस के डेट में notice for rescheduling of CBT-1 scheduled on पच्चीस से ग्यारह दो हज़ार चौबीस शिफ्ट टू वाला पेपर है जो कि दोस्तों अभी यहाँ पे CANCEL किए गए हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, ये रही official notice government of India, ministry of railway, railway recruitment board. सारे कैंडिडेट देखिएगा कि आखिर किस शिफ्ट और किस CENTRE का CANCEL हुआ है। सी एन एक ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस recruitment of ALP assistant loco pilot. देखिए notice for rescheduling of CBT-1 scheduled on 25/11/2024 shift 2 at venue code, code number देख लीजिएगा I O N digital zone I D Z Ara, यानी आरा जोन के अंतर्गत जो टेस्ट CENTRE एक बनाया गया था, ये वाली कोड है जिसका, उसका पेपर दोस्तों CANCEL कर दिया गया है सेकंड शिफ्ट वाली और RESCHEDULE अब किया जाएगा। पूरा मैटर देखिएगा क्यों CANCEL हुए। The first stage computer based test against C N एक ऑब्लिक दो हज़ार चौबीस शेड्यूल्ड ऑन पच्चीस से ग्यारह दो हज़ार चौबीस shift two has been rescheduled, cancel करके RESCHEDULE कर दिया गया है। The date and time of rescheduled exam will be notified in due course, यानी date and time rescheduled exam का बाद में बता दिया जाएगा। ध्यान रहे सभी का सभी का दोस्तों CANCEL नहीं हुआ है, सिर्फ जिनका पेपर आरा के अंतर्गत था ये वाले CENTRE कोड पे सिर्फ उन्हीं का CANCEL हुआ है, बाकी का सारा का सारा अलग अलग आप लोगों ने पेपर दिया है सेकंड शिफ्ट में, फर्स्ट शिफ्ट में, वो CANCEL नहीं है। The link for viewing the exam city e-call letter and date and downloading of travel authority for SC ST candidate will be made available on website. यानी कि अब जिनका जिनका CANCEL हुआ है इस CENTRE पे उन सब का दोबारा दोस्तों यहाँ पे लिंक आएगा सिटी इंटीमेशन का, एडमिट कार्ड का और free travel pass S C S T का। Candidates are advise to refer only official website, official website पे भरोसा रखें। और यहाँ पे पच्चीस से ग्यारह के डेट में यहाँ पे नोटिस आ गई। अब दोस्तों आखिर क्या कारण था कि EXAM यहाँ पे CANCEL करना पड़ा? तो देखिए फ्रेंड्स, बहुत सारे छात्र के एलिगेशंस थे कि यहाँ पे एडमिनिस्ट्रेटिव इनकी प्रॉब्लम थी, सर्वर का इशू था। कई जगह पे दोस्तों अभी भी मेरे पास क्वेरीज आ रहे हैं कि सर फर्स्ट शिफ्ट में जो नौ बजे यहाँ पे पेपर शुरू होना था तो साढ़े नौ बजे तक तो यहाँ पे एंट्री ही ले रहे थे छात्र के, यानी एंट्री ही लिया जा रहा था। इसके बाद जब पेपर शुरू हुए तो कई सारे छात्र का ऐसा था फ्रेंड्स कि पाँच मिनट तक सर्वर गायब रहा, कई सारे छात्र का इंस्ट्रक्शंस का पेज नहीं खुला, डायरेक्ट यहाँ पे क्वेश्चन ही आ गए। कई सारे छात्र का जो यहाँ पे एडमिट कार्ड में लिख, लिखना होता है फ्रेंड्स, आपको एक पैराग्राफ लिखना होता है, वो पैराग्राफ नहीं आ रहा था, बताइए कंप्यूटर पे तो क्या लिखेंगे। तो यहाँ पे ऑफलाइन तरीके से एक पैराग्राफ दिया गया एग्जामिनर के थ्रू और वो उसको देख करके लिखे। और इस समय दोस्तों बहुत टाइम बर्बाद होता है, तो अगर आपका पांच मिनट टाइम बर्बाद हो जाए, साठ मिनट का पेपर है तो कितना पीछे आप लोग रह जाइएगा बताइए। तो ये सब चीजें झेलनी पड़ी है। कई सेंटर्स वाले कैंडिडेट मेरे पास भी कॉन्टैक्ट किए थे, बताए थे कैंडिडेट कि सर ये सारी चीजें हैं। अब देखिए रात रात तक हो सकता है कि और किसी सेंटर में अगर इस तरह की बवाल किए होंगे कैंडिडेट तो हो सकता है अगर जेन्युइन प्रॉब्लम होगा तो CANCEL हो सकता है, लेकिन अभी अभी तो अपडेट आ चुका है इस वाले सेंटर से कि आपका पेपर CANCEL हो चुका है। तो ये सारे कारण थे। सर्वर इशू आज था फ्रेंड्स, पहला दिन ही पेपर था तो बहुत ये लोग को पहले से टेस्टिंग और सारा चीज कर लेना चाहिए था, हड़बड़ी में पेपर कराएंगे तो यही चीजें होंगी। तो ये सारी चीजें हैं। जिनका जिनका CANCEL हुआ है वो आरा जोन के अंतर्गत जिनका पेपर था उनका सेकंड शिफ्ट वाला, फर्स्ट शिफ्ट का CANCEL नहीं हुआ है, इनका पेपर हो गया है और सिर्फ सेकंड शिफ्ट वाला CANCEL हुआ है। आगे और भी नोटिस आएगी CANCEL के रिगार्डिंग, RESCHEDULE के रिगार्डिंग, तो आपको बता दूंगा। रही बात की आखिर इन सभी छात्र का अब पेपर दोबारा कब होगा, तो देखिए सारा पेपर जब कंडक्ट हो जाएगा फ्रेंड्स ये सब, तभी उसके बाद नया सिटी इंटीमेशन ये लोग देंगे और नई डेट्स आपको बताई जाएगी जिनका जिनका CANCEL होगा। अभी हो सकता है कि और सेंटर्स का CANCEL हो या फिर और शिफ्ट में CANCEL हो, तो वो एक इकट्ठे एक बार नया नोटिस निकालेंगे, बाद में पेपर हो जाने के बाद नई डेट्स दी जाएगी, नया सिटी इंटीमेशन आएगा और उसके बाद एक दिन में आपका पेपर बाद में कंडक्ट कराया जाता है। तो ये रही अपडेट। बाकी इस सेंटर पे जो जो कैंडिडेट थे जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और आप लोग जो पेपर दे के आए हैं फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट में, कहीं धांधली का इशू या फिर कहीं पे कुछ इस तरह से सेंटर पे आपको नजर आई या फिर मिसकंडक्टिंग हुआ एग्जामिनी के तरफ से या फिर कुछ दिक्कत आई है सेंटर पे, जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा फ्रेंड्स। वीडियो को दोस्तों के साथ हर जगह पे हर ग्रुप में शेयर कर दीजिएगा और ऑफिशियल अपडेट और नोटिस आती है सबसे पहले इन्फॉर्म कर दूंगा और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट अपडेट में।